आप सभी का study iq पर स्वागत है and I am doctor Ranjeeta. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स NCERT साइंस के Chapter 9 के बारे में। सो Chapter 9 है the living organism and their surroundings. तो ये इस चैप्टर का Part-2 है। इसका पार्ट 1 जो है आप लोग पहले ही देख चुके हैं। अब तक जो है हम लोग डिस्कस कर चुके हैं अबाउट ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं, single cellular multi cellular organisms के बारे में, हैबिटेट क्या होता है, अडेप्टेशंस क्या होते हैं। हमने डिस्कस किया था कि, अ, एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल एनिमल्स क्या क्या में क्या क्या डिफरेंस होता है, उनकी अडेप्टेशन किस किस तरीके से एक दूसरे से डिफरेंट होती है। हमने ये भी डिस्कस किया था कि कैमल में क्या अडेप्टेशन है, फिश में क्या अडेप्टेशन है। फिर हमने डिफरेंट तरीके के हैबिटेट्स के बारे में डिस्कस किया, बायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में, एबायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में। हमने डिस्कस किया अबाउट एक्लेमेटाइजेशन प्रोसेस के बारे में। फिर हमने डिटेल में डिस्कस किया टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स लाइक डेजर्ट के बारे में डिस्कस किया, माउंटेन्स के बारे में डिस्कस किया और ग्रासलैंड के बारे में डिस्कस किया। तो आज हम इसी चैप्टर को आगे लेके जा रहे हैं। हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट द एक्वाटिक हैबिटेट। तो एक्वाटिक हैबिटेट मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, दो तरीके के हैबिटेट्स थे जो हमने मेनली देखे थे, एक था टेरेस्ट्रियल और दूसरा था एक्वाटिक। तो टेरेस्ट्रियल के फर्दर हमने एग्जाम्पल देखे थे माउंटेन्स, ग्रासलैंड, है ना, डेजर्ट, ये सब देखा था। एक्वाटिक हैबिटेट की अब हम बात कर रहे हैं जो कि पानी में, अ, जो लोग, जो एनिमल्स रहते हैं, हम उसकी बात करेंगे। तो एक्वाटिक हैबिटेट में भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, जैसे कि टेरेस्ट्रियल में डिफरेंस थे ना, कहीं पे डेजर्ट हैबिटेट था, कहीं पे ग्रासलैंड, तो सेम एक्वाटिक हैबिटेट भी डिफरेंट होते हैं। जैसे उसकी फर्स्ट टाइप है ओशंस, उसी तरीके से लेक्स हो सकती हैं, रिवर्स हो सकती हैं, वेटलैंड्स हो सकती हैं, ठीक है। तो पहला हम ओशन के बारे में बात करेंगे। तो ओशन में क्या होता था, फिश अडेप्ट होती हैं to live in the sea. Fish की अडेप्टेशंस हमने पहले वाले लेक्चर में डिस्कस भी की है, यहाँ पर भी दी होंगी। The sea animal have streamline body. Streamline body क्या थी, हमने अब ये वाला शेप बना के दिखाया था, है ना, ये फिश की बॉडी थी, है ना, इस तरीके से फिश की बॉडी होती है। तो ये जो बॉडी थी, ये जो स्ट्रीमलाइन बॉडी थी, ये हेल्प करती थी फिश को पानी में मूव करने के लिए इजीली, और जो ये इसकी जो टेल होती थी वो उसको बैलेंस मेंटेन करती थी। तो ये फिश की अडेप्टेशन होती है, उसकी स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है। कुछ लेकिन सी एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनकी बॉडी स्ट्रीमलाइन बॉडी नहीं है, जैसे स्क्विड, ऑक्टोपस। ऑक्टोपस आपने देखा है ना, स्क्विड्स और ऑक्टोपस जो होते हैं वो जो होते हैं उनकी जो बॉडी है वो स्ट्रीमलाइन बॉडी नहीं है, मतलब ये वाले शेप की बॉडी नहीं है, तो उसकी वजह से क्या होता है, do not have the streamline body they, तो इसलिए वो क्या करते हैं, अब उनकी स्ट्रीमलाइन बॉडी होती जिसकी होती है वो तो पानी में बीच में तैरता रहता है। लेकिन अब जैसे ऑक्टोपस और स्क्विड्स की बात करेंगे तो ऑक्टोपस क्या करते हैं, deeper in the ocean, they stay deeper in the ocean near the sea bed and catch any prey that moves towards them. इसलिए ऑक्टोपस जैसे एनिमल्स, जो ओशन होता है, ओशन बहुत डीप होता है, जो समुद्र है वो बहुत ज़्यादा गहरा है ना, तो जो शैलो वाला समुद्र है, जो, जो इतना गहरा समुद्र नहीं है, जो बीच वाला पार्ट है उसमें तो मछलियाँ रहती हैं, वो डोमिनेट करती हैं क्योंकि उनकी बॉडी इस तरीके से बनी हुई है कि वो आसानी से स्विम कर सकती है, तो वो बीच में रहती है। लेकिन ऑक्टोपस, उसकी बॉडी इस तरीके से नहीं है, तो वो क्या करता है, वो नीचे जहाँ पे तह होती है, जो तलहटी होती है, वहाँ रहता है, जिसको सी बेड बोलते हैं, वो वहाँ रहता है ऑक्टोपस। तो इन एनिमल्स के पास, ये तो हम जहाँ पढ़ चुके हैं, इन सभी के पास जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं इनके पास गिल्स होते हैं ताकि वो पानी में मिक्स हुई जो ऑक्सीजन है उसको यूज कर सकें। जो अच्छा, अब यहाँ पर एक बात बताई गई है, इसको देखिए अब ध्यान से। There are some sea animals like dolphins and whales that do not have gills. कुछ सी एनिमल्स जो होते हैं उनके पास गिल्स नहीं होते हैं, जैसे कि डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स। अब खास बात क्या है, मैंने यहाँ पे स्टार क्यों लगाया है, एक तो आपको ये पता होना चाहिए डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स के पास गिल्स नहीं है, तो इनके पास क्यों नहीं है गिल्स? अगर ये फिश होते, प्रॉपर फिश होते, ट्रू फिश जिसको हम कहते हैं, तो इनके पास गिल्स होने चाहिए थे पानी के अंदर रहने के लिए, लेकिन इनके पास गिल्स नहीं है। दूसरी बात, मैंने आपको पहले वाले लेक्चर में इसके पार्ट वन में बताया था मैमल्स के बारे में। मैमल्स क्या होते थे मैंने बताया था, which lay, which give birth to young ones, and young ones था ना, उसका एक करेक्टर था। तो ये जो होते हैं इनके इसके केस में भी they give birth to young ones, तो ये मैमल्स हैं इसलिए इनके पास नहीं है, समझे आप। These dolphins and whales both are mammals, ये फिश नहीं है। अगर फिश होते तो ये एग्स देते, तो ये लेकिन मैमल्स हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पे देखो मैंने बताया है, ये जो मैंने स्लाइड बनाया है ये इसीलिए ऐड किया ये वाला स्लाइड, जो आपको बता रहा है मैमल्स ऑफ द सी, जैसे कि seal, walrus, dolphins, porpoise, porpoise, whale. तो वेल और डॉल्फिन तो सारी दुनिया जानती है, लेकिन वॉलरस भी मैमल है, पोरपोइज भी मैमल है, सील भी मैमल है, ठीक है। क्यों? Mammals live at the land, at the sea, in the air and under the ground. Mammals lives on land, at sea, in the air and under the ground. All mammals from bats, देखो बैट भी मैमल है, to whale share a number of important traits that makes them different from others animals. Mammals are warm blooded, they have fur to on hair and most mammals give birth to young, live young, uh, give birth to young ones.
ये मैंने आपको बता दिया। तो ये सब के सब भी ये सी में रहते हैं, ये सारे सील, वॉलरस, डॉल्फिन, पोपोइज और वेल, लेकिन ये सब के सब कौन है? ये मैमल्स हैं। तो इसमें से हमने पढ़ा कि इनके पास गिल्स नहीं है, इनके पास गिल्स नहीं है, ये पानी के ऊपर ज़रूर आते हैं सांस लेने के लिए, आपने देखा होगा। Okay, so we were just talking about these animals. तो ये ब्रीद कैसे करते हैं? फिर वही इनके पास गिल्स नहीं है तो फिर इनके पास क्या है? तो ब्रीद करने के लिए इनके पास एयर थ्रू नॉस्ट्रिल, जिसको ब्लो होल बोलते हैं, जिसमें आपने देखा होगा डॉल्फिन, फिश, वेल के केस में उसके सर के ऊपर एक इतना बड़ा सा होल निकल रहा था जिसमें से पानी निकलता रहता है ना। That are located on the upper part of their head. They allows them to breathe in air when they swim near the surface of water. वो सरफेस ऑफ पे ज़रूर आएंगे ये वाले जो फिश हैं, क्योंकि ये फिश ट्रू फिश नहीं है, ये मैमल्स हैं, तो इनको सांस लेने के लिए सरफेस पे ज़रूर आना पड़ेगा क्योंकि इनके पास गिल्स नहीं है। Can stay inside the water for long time without breathing. जब ये पानी के अंदर होते हैं ना तो ये उस टाइम पे ब्रीद नहीं कर रहे होते, क्योंकि ब्रीद करने के लिए ऊपर आएंगे, बहुत बहुत देर तक ये ब्रीद नहीं करते। अगर ये पानी के नीचे तो ये नहीं है कि वो पानी के नीचे ब्रीद कर रहे हैं, no, they are not breathing, they are staying without breathing. तो ये दो तीन फैक्ट्स थे, विदाउट ब्रीदिंग वो स्टे करते हैं, इनके पास ब्लो होल होगा, दीज आर मैमल्स। तो ये था ओशन के बारे में। अब अक्वेटिक हैबिटेट दूसरा भी होता है पॉन्ड्स और लेक। तो पॉन्ड्स और लेक में क्या होता है, प्लांट्स जो होती हैं they have their roots fixed in the soil below water, normal case में, है ना। In terrestrial plants roots have important role in absorbing nutrients and water from the soil, है ना। लेकिन एक्वेटिक प्लांट्स में क्या होता है, root are much reduced in size and their main function is to hold the plant in place. अब इसमें छोटी होती हैं, क्यों? क्योंकि उनका काम अब एब्जॉर्प्शन वाला काम तो खत्म ही हो गया, क्योंकि वो प्लांट्स जो हैं वो पानी में ही लगे हुए हैं, तो एक्वेटिक प्लांट्स है ना, तो अब वो पानी उनको तो खींचना नहीं है क्योंकि पानी में तो वो ऑलरेडी है। अब उनको काम क्या करना है, उनको बस प्लांट को होल्ड करना है उस प्लेस में। तो the stem of these plants are long, hollow and light. इनकी जो स्टेम्स होती हैं वो बहुत लंबी लंबी होती हैं, हॉलो होती हैं, ताकि वो पानी में आराम से मेंटेन हो पाए, और हल्की होती हैं बहुत ज़्यादा। तो इन प्लांट्स के अंदर, एक्वेटिक प्लांट्स के अंदर टेरेस्ट्रियल प्लांट्स की तरह बहुत थिक रूट्स नहीं होती हैं। इनके पास जो रूट्स होती हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसकी पोजीशन को मेंटेन करने के लिए होती हैं। सेकेंडली जो इनकी स्टेम होती है वो मॉडिफिक-, मॉडिफाई हो जाती है, वो लंबी होती है, वो हॉलो होती है अंदर से ताकि लाइट वेट रहे और लाइट होती है, ठीक है। तो जो स्टेम होती है, stem grow up to the surface of water while the leaves and flowers float on the surface of water. अब देखिए ये एक्वेटिक प्लांट का फोटो देखिए, दोनों तरीके के एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं। मोस्टली क्या होता है, नीचे लगे होते हैं और ऊपर जो आ जाते हैं और उनके फ्लावर्स ऊपर रहते हैं। कुछ के अंदर वो पूरे के पूरे भी नीचे रहते हैं। सम एक्वेटिक प्लांट्स टोटली, देखो लिखा हुआ है यहाँ पे सबमर्ज्ड इन वाटर, और कुछ जो होते हैं पूरा ही सबमर्ज रहते हैं, जैसे ये वाला प्लांट है, और कुछ जो ऊपर आ जाते हैं जो हमें दिखाई देते हैं। Some of these plants have narrow and thin ribbon like leaves. These can be bend into flowing waters. इनकी जो लीव्स रहती हैं वो बहुत ही आ, क्या बोलूँ मैं उसको, थिन होती हैं, ताकि वो पानी बहता रहता है तो उसको रेजिस्टेंस ना दे, उसको रोके ना वो, नहीं तो टूट जाएंगी, है ना। पानी बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाएगा तो वो बहुत थिन होती हैं, ताकि वो पानी के प्रेशर के साथ साथ जैसे पानी मूव कर रहा है उसके साथ साथ मूव कर लें, ताकि उनको स्ट्रेंथ मिले, वो टूटे नहीं। तो ये होता है। तो दोनों तरीके से हो सकता है। Some aquatic plant float on the water, some have their roots fixed in the soil, and some aquatic plants are completely submerged. तो ये कंप्लीटली सबमर्ज है, कुछ लोग कुछ फ्लोट करते हैं, कुछ की रूट्स इधर लगी होती हैं। तो तीनों तरह के एक्वेटिक प्लांट्स हो सकते हैं। I hope ये आपको समझ में आया। मैमल्स ये वाला चार्ट मैंने आपको दिखा दिया, ये आप जानते हैं ये मैमल्स हैं। फिर हम बात करते हैं लिविंग थिंग्स अराउंड अस। क्या होता है, जितनी भी चीजें हैं जो हमारे चारों तरफ आपको दिखाई दे रही हैं, जो जिंदा हैं, क्या क्या है उसमें से? ट्रीज हैं उसमें, उसके अंदर क्रीपर्स हैं। क्रीपर्स क्या होते हैं, जो मैंने लास्ट चैप्टर में आपको पढ़ाया था, क्रीपर्स क्या होते थे, जो जिनके स्टेम के अंदर जान नहीं है, स्टेम जो होता है उसका वीक होता है, इसकी वजह से वो क्या करते हैं, नीचे नीचे पड़े रहते हैं ग्राउंड पे। जिसका एग्जाम्पल क्या बताया था मैंने आपको, तरबूज, है ना, ये बताया था मैंने आपको, watermelon. Small and big animals दिखते हैं आपको, बर्ड, स्नेक, इंसेक्ट्स, रॉक, ये सब आपको दिखाई देते हैं अपने चारों तरफ, और कुछ आपको ऑब्जेक्ट्स दिखाई देते हैं। तो ये सारे के सारे जो लिविंग चीजें हैं आपको अपने चारों तरफ दिखाई देती हैं। नॉन लिविंग की अगर मैं बात करती हूँ तो कितनी सारी आप चारों तरफ देखिए, टेबल जहाँ पे आप बैठे होंगे, चेयर, ये हाउस, मतलब ये सारी की सारी चीजें नॉन लिविंग है। सो, अब बात होती है क्या सारी की सारी नॉन जो लिविंग चीजें हैं क्या वो सारी की सारी ब्रीथ करती हैं? रेस्पिरेशन होता है क्या सभी में? सारी की सारी रेस्पायर करते हैं? तो ब्रीथ ये एक आपसे यहाँ पे पूछा गया, तो breathing is a process called respiration. तो रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है, तो रेस्पिरेशन प्रोसेस में क्या होता है, ब्रीथ करती हैं सारी लिविंग चीजें, जो लिविंग चीजें ब्रीथ करती हैं रेस्पिरेशन होता है। Oxygen of the air we breathe in is used by the living body, uh, is used by the living body, breathe out carbon dioxide produced in this process. ये आप जानते हैं रेस्पिरेशन में होता क्या है, हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं। तो रेस्पिरेशन जो होती है necessary for all living organism, it is through respiration that body finally obtain energy. तो जो रेस्पिरेशन प्रोसेस है ना, अगर कोई लिविंग चीज है तो उसके लिए वो मस्ट है, वो जरूरी है। रेस्पिरेशन प्रोसेस में एक्चुअली क्या करते हैं, जो हम ऑक्सीजन इनसाइड लेते हैं उसका फंक्शन क्या होता है, आगे आने वाली क्लासेस में हम उसका कॉम्प्लेक्स फंक्शन भी पढ़ेंगे, NCERTs में दिया हुआ है। जैसे ही हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं तो जो हमारा फूड जो हम खा रहे हैं उसका प्रोसेस, जो उसकी प्रोसेसिंग होती है, उस प्रोसेसिंग की वजह से वो ऑक्सीजन की वजह के साथ मिलके प्रोसेसिंग होना शुरू होती है, उस प्रोसेसिंग की वजह से हमको एनर्जी मिलती है उस खाने से, जब हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन जाता है।
Some animals may have different mechanism for exchange of gases which is the part of the respiratory process. कुछ लोगों का, कुछ एनिमल्स का डिफरेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल अर्थवॉर्म अगर ब्रीद करता है थ्रू देयर स्किन, हम कैसे कर रहे हैं? हम लंग्स के थ्रू कर रहे हैं, है ना। अर्थवॉर्म कैसे कर रहा है? स्किन के थ्रू, ठीक है, ये NCERT में लिखा हुआ है। फिश कैसे कर रही है? गिल्स के थ्रू, है ना। The gills absorb oxygen from the dissolve water. हम कैसे कर रहे हैं? लंग्स के थ्रू। अर्थवॉर्म कैसे कर रहा है? स्किन के थ्रू। फिश कैसे कर रही है? गिल्स के थ्रू। फिर क्या होता है, अगर प्लांट्स के बारे में बात करती हूँ, प्लांट्स कैसे रेस्पिरेशन करते हैं? प्लांट्स अपनी लीव्स के थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं, जो उनके पत्तियां होती हैं उसके थ्रू वो रेस्पिरेशन करते हैं। Leaves, the leaves take in air through the tiny pores in them and uses the oxygen. अब देखिए ये एक बात है, आप लोगों को पता होगा, हो सकता है कुछ लोगों को ना पता हो, तो आपको पता चलेगा क्लास सिक्स NCERT से पढ़ के ये आपको पता चलता है कि जो प्लांट्स होते हैं वो भी रेस्पिरेशन करते हैं, उनके रेस्पिरेशन में प्लांट्स खुद भी ऑक्सीजन ही यूज करते हैं, है ना। And they give out carbon dioxide. अपने खुद के रेस्पिरेशन प्रोसेस में वो प्लांट्स भी ऑक्सीजन यूज करते हैं और प्लांट्स भी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। प्लांट्स जिसके बारे में हम बोलते हैं ना कि प्लांट्स हमको ऑक्सीजन देते हैं, वो ऑक्सीजन कब देते हैं? मैंने पिछले चैप्टर्स में आपके साथ डिस्कस किया है। वो फोटोसिंथेसिस जब करते हैं, मतलब बाहर की कार्बन डाइऑक्साइड को अब्जॉर्ब करते हैं सनलाइट और क्लोरोफिल को मिला के वो अपना खाना बनाते हैं और उसका बाय प्रोडक्ट होता है ऑक्सीजन रिलीज करना। लेकिन साथ में प्लांट्स का खुद का भी रेस्पिरेशन चल रहा है। कैसे? वो एयर ले रहे हैं ऑक्सीजन जो वो खुद प्रोड्यूस करते हैं, अल्टीमेटली वो उसको भी लेते हैं क्योंकि वो भी अपना खुद का ग्रोथ कर रहे हैं, खुद का खाना को भी वो कंज्यूम कर रहे हैं। In sunlight plants use carbon dioxide and produce their own food and give out oxygen. ये तो था, लेकिन प्लांट्स जो होते हैं produce their food only during the day time, whereas respiration in them takes place day and night. देखो अब इस चीज को समझ लो, किसी को कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए मेरी ये क्लास अटेंड करने के बाद, ठीक है। आप सबको बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। जिस तरीके से हम रेस्पिरेशन करते हैं उसी तरीके से प्लांट्स भी रेस्पिरेशन करते हैं। प्लांट्स एक काम और करते हैं फोटोसिंथेसिस, जिसमें वो अपना खाना बना रहे हैं, है ना। तो जो फोटोसिंथेसिस में वो अपना खाना बना रहे हैं उसका बाय प्रोडक्ट है ऑक्सीजन, लेकिन जब प्लांट खुद का रेस्पिरेशन कर रहे हैं तो उसमें वो ऑक्सीजन ही यूज कर रहे हैं और उसके बाय प्रोडक्ट में फिर क्या निकाल रहे हैं, उसके कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहे हैं। जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो डे टाइम में होता है। तो क्या होता है डे टाइम में जो ओवरऑल होता है फोटोसिंथेसिस भी चल रहा है और उनका प्लांट्स का खुद का रेस्पिरेशन भी चल रहा है, ब्रीद इन कर रहे हैं वो और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं। बट अगर नेट इफेक्ट देखेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड इतनी सी रिलीज कर रहे हैं और ऑक्सीजन इतनी सारी रिलीज कर रहे हैं, बहुत सारी, तो नेट इफेक्ट क्या होता है कि प्लांट्स एक्चुअल में ऑक्सीजन दे रहे होते हैं, जितनी वो कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे होते हैं उससे कहीं ज्यादा ऑक्सीजन दे रहे होते हैं। But in case of night, night में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस रुक जाता है। क्यों? क्योंकि सन नहीं है, सन चला गया तो इसलिए फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस रुक गया, तो इन नाइट, लेकिन रेस्पिरेशन का प्रोसेस कभी रुका है? नो, रेस्पिरेशन का प्रोसेस ऑन है। इसीलिए बोला जाता है रात के वक्त पेड़ों के नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे वो ऑक्सीजन नहीं दे रहे होते। ऑक्सीजन क्योंकि सन नहीं है, रेस्पिरेशन चल रहा है लेकिन ऑक्सीजन नहीं दे रहे, लेकिन अपना रेस्पिरेशन तो कर रहे हैं, खुद की कार्बन डाइऑक्साइड तो रिलीज कर रहे हैं ना। इसीलिए बोला जाता था, जाता है कि रात के टाइम पेड़ों के नीचे नहीं जाएं, क्योंकि उस टाइम वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहे होते हैं, ऑक्सीजन तो एनवायरनमेंट में उतनी है ही, इसीलिए बोला जाता है। यही इसमें लिखा हुआ है, the amount of oxygen released in the process of food preparation by the plants is much more than the oxygen they used in respiration. So this was an important point. I hope आप सभी को, जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं उनको ये पॉइंट जरूर समझ में आ गया, कंफ्यूज मत होना यार आगे कभी, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है इसका अप्लाइड पार्ट। ओके, अब ये देख लो, ये क्या चार्ट है, इसमें फोटोसिंथेसिस दिखाया गया है, इसमें सेलुलर रेस्पिरेशन दिखाया गया है। फोटोसिंथेसिस क्या हो रहा है, लाइट एक फैक्टर, कार्बन डाइऑक्साइड दूसरा फैक्टर, एंड क्लोरोफिल तीसरा फैक्टर, ये मिलके बना रहे हैं, फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं जिसमें कि खाना बना रहे हैं अपना, और क्या रिलीज कर रहे हैं, ऑक्सीजन। सेलुलर रेस्पिरेशन में क्या हो गया, ऑक्सीजन ले रहे हैं, और जैसे कि हम लोग रेस्पिरेशन कर रहे हैं ना, ऑक्सीजन ले रहे हैं, जो वो खाना पड़ा हुआ है इनके पास उसको यूटिलाइज कर रहे हैं, और क्या रिलीज कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। तो अब क्या हो रहा है, होता क्या है, डे में क्या हो रहा है, ये हो रहा है, उस टाइम पे ये भी चल रहा है, ये तो चल ही रहा है साथ में, थोड़ी सी कार्बन डाइऑक्साइड तो निकल रही है डे में भी, लेकिन रात में क्या हो रहा है, रात में ये रुक गया, ये रुक गया, फोटोसिंथेसिस रुक गया, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है। तो उस टाइम पे अगर आप प्लांट्स के बड़े-बड़े पेड़ों के नीचे जाएंगे तो उस टाइम वो अपनी रेस्पिरेशन ही कर रहे हैं बस, उस टाइम पे ऑक्सीजन रिलीज नहीं कर रहे, तो वहां पे जाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा दूर रहे उनसे, क्योंकि वो अपनी कार्बन डाइऑक्साइड तो रिलीज कर ही रहे हैं, उतना फायदा नहीं होगा आपको उनके पास जाके। I hope I am making sense, I hope you have understood everybody. तो आगे बात करते हैं, do all living beings respond to stimuli. अच्छा, अभी तक हमने ये सब कुछ पढ़ लिया, अब बात कर रहे हैं हम स्टिमुलाई के ऊपर। स्टिमुलाई क्या होता है, आपको, अ, कोई भी स्टिमुलस दिया गया in the form of touch, in form of heat, in form of cold, कोई भी इस तरीके से स्टिमुलस दिया गया, उसके वो पूछ रहा है कि क्या सारे के सारे ऑर्गेनिज्म स्टिमुलस से रिस्पॉन्ड करते हैं, तो जानते हैं, हम पढ़ते हैं, चलिए आगे। Change in our surrounding that makes us respond to them is called stimulus. अच्छा, स्टिमुलस क्या होता है इसमें डिफाइन कर दिया। जो भी कुछ चेंज हुआ हमारे सराउंडिंग में, टेम्परेचर चेंज हुआ, बढ़ गया कम हो गया, हवा चलने लग गई है ना, टच किया किसी ने, हम बैठे हुए थे, ये सारे के सारे क्या है, चेंज इन एनवायरनमेंट है। तो change in environment, change in the surrounding that makes us respond to them are called stimulus, उसी को स्टिमुलस कहते हैं। तो all living things are able to respond to the stimulus in external environment. Living लोग थिंग का मतलब ही ये है कि वो अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कोई भी स्टिमुलस मिलेगा तो उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। यही मतलब है लिविंग बींग्स का, है ना। तीन चार चीजें देखी थी हमने। लिविंग बींग्स क्या होते हैं? जिसमें ग्रोथ होती है, जो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, जो स्टिमुलस के, अ, पे रिस्पॉन्स देते हैं, है ना, जिसमें क्या होता है और क्या होता था, जो कि, अ, अडेप्ट कर सकते हैं, ये सारी चीजें थी। तो detect to detect stimulus organism have means for receiving information. अब हम स्टिमुलस को रिसीव कैसे करते हैं? तो स्टिमुलस को मान लो अगर मैं ह्यूमन बींग्स की बात करती हूँ तो वो कैसे रिसीव करते हैं? हमारी जो पांच सेंसेस बोली जाती है ना, कौन कौन सी बोली जाती हैं? आईज, ईयर्स, स्किन, टेस्ट, है ना, ये सारी की सारी बोली जाती हैं। टच, पांच, आईज, ईयर, टेस्ट, है ना, स्किन, ये सारी की सारी हमारी स्टिमुलस होती है। और क्या था यार, नोज, हाँ, स्मेल, ठीक है। A stimulus is a detectable change in the physical or chemical structure of an organism's internal or external environment. ठीक है, अलग-अलग तरीके से हम बता रहे हैं, उसके एक्सटर्नल या इंटरनल एनवायरनमेंट में कुछ चेंज हो रहा है तो उसे स्टिमुलस कहते हैं। तो स्टिमुलस जब भी मिलेगा हमारी आंखों को, नोज को, ईयर को, स्किन को, टंग को, तो हम रिस्पॉन्स करते हैं, है ना। कुछ आपने अच्छा देख लिया तो आपको रिस्पॉन्स दोगे आप उसका, उसी के अकॉर्डिंग आपके अंदर चेंजेस आएंगे। So the ability of the organism or organ to respond to external stimuli is called sensitivity. ये अब आपको पता होना चाहिए। अगर हम किसी भी एक्सटर्नल या इंटरनल स्टिमुलस को रिस्पॉन्स दे रहे हैं तो इसका मतलब है वी आर सेंसिटिव इनफ। ऐसा बोला जाता है ना, अगर कोई किसी चीज़ के लिए कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा तो उसको बोलते हैं दिस पर्सन इज इनसेंसिटिव। ये नॉट दैट वाला फिलोसफी वाला इनसेंसिटिव की बात नहीं हो रहा, ये साइंस वाली सेंसिटिविटी की बात हो रही है। तो सेंसिटिविटी क्या होती है? एबिलिटी होती है ऑर्गेनिज्म की, जिससे कि वो क्या करता है, अपने एक्सटर्नल या इंटरनल स्टिमुलस के, के लिए रिस्पॉन्स देता है। Fine. Next is <laughs> how do we respond to stimuli. ठीक है, हम कैसे रिस्पॉन्स करते हैं स्टिमुलस का, वो है। An action taken as a result of stimulus is called response, है ना, रिस्पॉन्स होता है उसको बोलते हैं। The response to a stimulus can be positive, negative, ignored, not important. Positive क्या होता है? When organism is attracted to. <laughs> तो ये क्या होता है, हमारा रिस्पॉन्स कुछ भी हो सकता है, किसी जो भी स्टिमुलस हमको मिलता है हर एक ऑर्गेनिज्म डिफरेंट डिफरेंट तरीके से उसको रिस्पॉन्ड करता है। हो सकता है कि, कि कोई पर्सन पॉजिटिव रिस्पॉन्स कर सकता है, उसको कोई नेगेटिव रिस्पॉन्स कर सकता है, कोई नॉन रिस्पॉन्सिव भी हो सकता है। ठीक है, तो इसमें कुछ समझाने का है नहीं ज़्यादा बात। तो responding to a change in the environment, cells are called okay, receptor which detect stimuli. अब जो सेल्स होते हैं, साइंटिफिक क्योंकि बात हो रही है, जो भी हमारे सेंस ऑर्गन्स हैं, जैसे मैंने आपको पांच सेंस ऑर्गन्स बता दिए, eyes, ears, nose, skin, taste buds. तो ये जो हमारे पांच सेंस ऑर्गन्स हैं उन सब के अंदर रिसेप्टर्स लगे होते हैं। रिसेप्टर्स क्या करते हैं, जो डिटेक्ट करते हैं स्टिमुलस को।
The coordination such as brain, spinal cord, pancreas, which receives and process information from the receptors around the body. अब हमारी बॉडी में, पूरी बॉडी में हर जगह पर रिसेप्टर्स लगे होते हैं। पूरी बॉडी में हमारे रिसेप्टर्स होते हैं। वो रिसेप्टर्स अलग-अलग जगह से, जैसे अगर आपको कोई हाथ लगा रहा है तो आपको झट से पता चल जाएगा कि भाई किसी ने मेरे हैंड को टच किया। आपके बालों को कोई हाथ लगा रहा है तो आपको नहीं पता लगेगा जब तक आप उसको कोई खींचेगा नहीं, यू नो, जो हमारे स्कल से जहाँ जुड़े हुए हैं वहां पे पता चलेगा। तो अलग-अलग जगह पर हमारे रिसेप्टर्स लगे होते हैं बॉडी पर, वो रिसेप्टर्स सारी इंफॉर्मेशन को गैदर कर लेते हैं पूरी जगह से, और उस इंफॉर्मेशन को गैदर करके स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू और ब्रेन के थ्रू प्रोसेसिंग शुरू हो जाती है। उसी के अकॉर्डिंग हम रिस्पॉन्ड करते हैं। आपको जैसे भी स्टिमुलस मिलेगा उसी के अकॉर्डिंग हमारे हार्मोन्स रिलीज होते हैं, हमारे एंजाइम्स रिलीज होते हैं, and our body respond to that thing. What does response to environment mean? A stimulus is an in the environment that causes a reaction in the organism. The reaction a stimulus produces is called response. ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। जब भी आपको कोई स्टिमुलस मिलेगा तो उसके अको-, अ, लिए हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं। और वो स्टिमुलस कौन रिसीव करता है? वो हमारे सेंस ऑर्गन हमारे रिसेप्टर्स के थ्रू रिसीव करता है। तो हमने क्या क्या पता देखा, हमने बात किया स्टिमुलस की, हमने बात किया रिस्पॉन्स की, हमने बात किया सेंस ऑर्गन्स की, और हमने बात किया रिसेप्टर्स की। फाइन, आई होप आप इन सब टर्म्स को समझ गए हैं। This is class 6 NCERT minded. तो मैं सिर्फ आपको इसीलिए थोड़ा सा जो भी इस चैप्टर के अंदर जो भी, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मुझे लगता है कि मुझे आपको एक्सप्लेन करनी चाहिए, वही मैंने इसके अंदर इंक्लूड किए हैं। फाइन, अब बात होती है, ये तो बात हो गई थी हमारी, अब बात हो रही है कि आप प्लांट भी रिस्पॉन्स कर देते हैं स्टिमुलस को। तो yes, flowers and some plants bloom only in the night and some plants and flower closes after sunset. सूरजमुखी देखा है ना आपने, सूरजमुखी वो जहां जहां सन जाता रहता है उसी की तरफ मूव करता रहता है, स्टिमुलस दे रहा है, वो स्टिमुलस मिल रहा है सन से उसको, वो उसी के लिए रिस्पॉन्स कर रहा है। In some plant like mimosa, mimosa plant जो होता है leaves close fold and someone touches them. Mimosa जो प्लांट है जिसको कॉमन उसमें बोलते हैं टच मी नॉट, छुई मुई बोलते हैं ना जिसको हिंदी में छुई मुई, अगर आप उस पौधे को टच करेंगे तो उसकी पत्तियां ऐसे फोल्ड हो जाती हैं। Plants response to external factors with help of receptors and hormones. The receptor that, receptors that helps plants to sense the external stimulus and act. ये हम जानते हैं। ओके, तो, अ, जो रूट्स और शूट्स की बात हो रही है, how do roots and shoots response to stimulus. अच्छा ये देखिए, ये मैं वैसे आपको पिछले क्लास में भी बता चुकी हूँ। जो शूट्स होते हैं, शूट्स का मतलब स्टेम है ना, shoots grow towards sunlight, they are positively phototropic. अब जैसे ये जो मैंने बोला, मैंने आपको कुछ कुछ टर्म्स इंक्लूड किए हैं। फोटोट्रोपिक मतलब फोटो मीन्स लाइट, तो ये लाइट की तरफ जाती हैं। पॉजिटिवली फोटोट्रॉफिक, जहाँ पे लाइट है, मतलब लाइट कहाँ है, ग्राउंड के ऊपर है ना लाइट, तो ये उस तरफ जाते हैं लाइट की तरफ। Shoots that grow away from gravity, they are called negatively geotropic. Shoots grow away from gravity, they are called negatively geotropic. सारे शूट्स ऊपर ही जाते हैं तो इनको बोलते हैं नेगेटिवली जियोट्रॉपिक। मतलब जियो मीन्स अर्थ, ट्रॉपिक मतलब अर्थ की तरफ जो जाएँगे, शूट्स मतलब स्टेम्स, स्टेम्स जो होते हैं कभी मोस्टली जो होते हैं अर्थ की तरफ नहीं जाते, वो अर्थ से अवे जाते हैं, तो वो नेगेटिवली जियोट्रॉपिक है और पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक है क्योंकि वो फोटो मतलब सन की तरफ जाते हैं। सिमिलरली अगर रूट्स की बात करते हैं तो ये ग्रो अवे फ्रॉम सनलाइट, क्योंकि जमीन की तरफ जाते हैं तो ये नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक है और पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है, जियोट्रॉपिक है क्योंकि ये अर्थ की तरफ ग्रेविटी की तरफ ग्रो कर रहे हैं। तो दीज आर द टर्म्स, आपको इनका कुछ पढ़ने में आपको जरूर लगेंगी पॉजिटिवली फोटोट्रॉफिक, पता नहीं कितनी कॉम्प्लेक्स टर्म है, कुछ नहीं है कॉम्प्लेक्स, मतलब जो लाइट की तरफ ग्रो कर रहा है, जो अर्थ की तरफ ग्रो कर रहा है, जो अर्थ की तरफ ही ग्रो कर रहा है तो उसको पॉजिटिवली बोल देंगे, जो अवे कर रहा है उससे तो उसको नेगेटिवली बोल देंगे। सिंपल है, आई होप समझ आ गया होगा आपको। फिर बात होती है लिविंग ऑर्गेनिज्म एंड एक्सक्रीशन। अब हम लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे थे तो the process of getting rid, जो उसमें से वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं ना लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, जो उसको अपनी बॉडी से रिमूव करना होता है उसको बोलते हैं एक्सक्रीशन, है ना। लिविंग ऑर्गेनिज्म एक्सपेल वेस्ट और toxic substance from their bodies, the process is called excretory product. The जो भी हमारी बॉडी के अंदर वेस्ट होगा उसको बॉडी बाहर निकाल देती है, तो वो अलग-अलग तरीके से होता है, जैसे कि यूरिनेशन, जैसे कि डिफिकेशन, है ना, स्टूल पास करना सुबह मॉर्निंग में, डिफिकेशन एंड यूरिनेशन। साथ में स्वेट ग्लैंड्स के थ्रू भी, अ, एक्सक्रीशन होता है और, अ, लंग्स के थ्रू जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आता है। तो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग प्रोसेसेस से बॉडी के अंदर से जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो बाहर निकलते हैं। तो वो अब प्लांट्स भी एक्सक्रीट करते हैं, ये तो बॉडी की बात थी। अब प्लांट्स जो होते हैं मतलब ह्यूमन बॉडी या किसी भी एनिमल की बॉडी, अब प्लांट्स जो होते हैं वो भी एक्सक्रीट करते हैं। अब प्लांट्स कैसे एक्सक्रीट करते हैं ये देखते हैं हम। पहले आप इस डायग्राम में देखो, ये देखिए जो पत्तियाँ होती हैं ना उसके ऊपर ये छोटे-छोटे से ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं। मतलब ये वो वाले ड्रॉपलेट्स नहीं है, ओस की बूंदे नहीं है। ये क्या होता है, water droplets passed out of special pores of a leaf margin where water may contain sugar salts to be excreted. Excess of sugar और सॉल्ट जो कि प्लांट को नहीं चाहिए, ये ड्रॉपलेट के फॉर्म में उसकी पत्तियों से बाहर आ जाता है। गटेशन इस प्रोसेस का नाम है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने आपको ये डायग्राम दिखाने की कोशिश की है कि प्लांट्स भी एक्सक्रीट करते हैं। जो कोई ऐसा मटीरियल उनके अंदर आ जाता है जो कि उनको एक्सेस में लगता है, उसको वो एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। इस तरीके से सब कुछ वो नहीं कर सकते, जो चीज़ें वाटर में मिक्स होके बाहर आ जाएँगी वो उसको एक्सक्रीट आउट कर सकते हैं।
हाँ, अब क्या था, हम ये पढ़ रहे थे, हाँ, some harmful, the mechanism in plant is little different, है ना, हमारे तरह नहीं है उनके पास सारे मैकेनिज्म, लंग्स नहीं है ना ये सब। Some harmful और poisonous material do get produced in plants as waste. Some plants find it possible to store the waste products within their parts in a way that they do not harm. अच्छा, हर एक प्लांट जो होता है, मैंने बोला कि सिर्फ वही मटेरियल एक्सक्रीट कर पाएंगे जो वाटर सॉल्यूबल होगा, तो वो निकल जाएगा बाहर। बट कुछ प्लांट्स क्या करेंगे, अपने अंदर ही, प्लांट्स के अंदर भी अलग-अलग पार्ट्स में वेस्ट प्रोडक्ट को स्टोर कर देते हैं, ठीक है, ताकि वो प्लांट, पूरे प्लांट को हार्म ना करें। Some plants remove waste product as secretion, ये मैंने आपको दिखाया है, जो सिक्रीशंस के थ्रू निकाल देते हैं वो निकाल देते हैं। लेकिन कुछ प्लांट्स क्या करते हैं, सिक्रीशन के थ्रू नहीं निकाल पाते, वो प्लांट्स के किसी एक पार्ट में उसको एक्यूमुलेट कर देते हैं, वहां पे स्टोर कर देते हैं, तो वो पूरे प्लांट को हार्म नहीं करता। ये उनका मैकेनिज्म है, बिकॉज प्लांट्स का जो स्ट्रक्चर होता है वो एनिमल स्ट्रक्चर से डिफरेंट है ना। एनिमल्स के पास lungs, gills, liver, pancreas, intestine सब कुछ है, प्लांट्स के पास नहीं है, तो उनका अलग मैकेनिज्म है। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं रिप्रोडक्शन। हम छोटा-छोटा टच कर रहे हैं एनिमल्स के, मतलब पूरे लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट सब्सिक्वेंट चैप्टर्स में टच करेंगे और डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस चैप्टर में इतना ही दिया हुआ है। तो एनिमल जो रिप्रोड्यूस करते हैं, रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? रिप्रोडक्शन का मतलब होता है अपने ही जैसे, अ, प्रोजिनी को, यंग वंस को लेकर आना। तो animal reproduce their own kind, है ना। The mode of reproduction may be different. Some animal produce their young ones through eggs, मतलब कुछ लोग, मैंने बताया था मैमल्स जो होते हैं वो यंग वंस को देते हैं और कुछ लोग थ्रू एग्स रिप्रोड्यूस करते हैं ऑर्गेनिजम्स। प्लांट, प्लांट्स होते हैं, जैसे एनिमल्स अगर रिप्रोड्यूस करते हैं तो प्लांट्स भी रिप्रोड्यूस करते हैं। तो प्लांट्स कैसे करते हैं? Many plants reproduce through seeds. Plants produce seeds which can germinate and grow them. ये तो सीड्स से तो आप जानते हो, सीड्स के थ्रू तो करते ही हैं। Some plants reproduce through parts other than seeds. अब कुछ प्लांट्स की अलग-अलग तरीके होते हैं रिप्रोड्यूस करने के। हर एक प्लांट जो होता है वो सीड से रिप्रोड्यूस नहीं करता, है ना। जैसे कि पोटैटो के केस में मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया था, अगर पोटैटो है तो उसके ऊपर आईज फॉर्मेशन होती है, वो नोड्स होते हैं उसके, अगर उसको कट करके आप रिप्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे तो वहां से नया प्लांट ग्रो करता है। ये देखिए, new plant grow from a bud of potato. Potato उसके उसमें से बहुत सारे पोटैटोज बन जाते हैं ना। Plants also reproduce through cuttings, ये तो आप जानते हैं कटिंग्स के थ्रू। जैसे कि सबसे कॉमन क्या होता है, रोज का जो प्लांट होता है, गुलाब का पौधा होता है, वो कटिंग के थ्रू लग जाता है। अमरूद का पेड़, है ना। Living things produce more of their own kind through reproduction. It takes place in many different ways for different organism. वो हम डिफरेंट, अ, वो रिप्रोडक्शन वाला एक अलग चैप्टर आएगा, उसमें हम ये सारी चीजें पढ़ेंगे, ठीक है।
तो प्लांट जो है रिप्रोड्यूस करते हैं, प्लांट्स ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते हैं, ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं, ऑर्गेनिज्म ब्रीद करते हैं, एक्सक्रीट करते हैं, ये सारी चीज़ें, सारे फंक्शंस ऑर्गेनिज्म परफॉर्म करते हैं। तो दिस इज़ द चैप्टर। ये क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर नाइन था साइंस का। इसमें बहुत सारे टर्म्स यूज किए गए थे, उन सब टर्म्स के बारे में हमने ब्रीफली डिस्कस किया। आगे आने वाले सब्सिक्वेंट चैप्टर में और क्लासेस में इन्हीं कंसेप्ट्स को काफ़ी इलेबोरेटली डिस्कस किया जाएगा, तो हम आगे वाली क्लासेस में इसको इलेबोरेटली स्टडी करेंगे। अभी तक हमने क्या पढ़ा, हम जल्दी से समराइज करते हैं। Surroundings where plants and animal lives are called their habitat, हमने ये पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा था अडेप्टेशन के बारे में, फिर हमने पढ़ा था टेरेस्ट्रियल एंड एक्वेटिक हैबिटेट्स के बारे में, हमने पढ़ा था डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट, टेरेस्ट्रियल के डिफरेंट हैबिटेट और एक्वेटिक के डिफरेंट हैबिटेट। फिर हमने एक कंसेप्ट पढ़ा था बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में। Rock, soil, air, water, light, temperature, ये सब एबायोटिक हैं। फिर हमने पढ़ा था living thing have certain common characters, food चाहिए उनको, वो रेस्पायर करते हैं, एक्सक्रीट करते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं स्टिमुलस को, ग्रो करते हैं, है ना, ये सब करते हैं। तो this was the chapter. I hope आपको समझ में आया होगा। और ये चैप्टर में बहुत सारे टर्म्स थे जो आपको जानना ज़रूरी थे, जैसे कि अडेप्टेशन, जैसे कि एक्लेमेटाइजेशन, जैसे एबायोटिक बायोटिक कंपोनेंट, जैसे कि हैबिटेट, टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक हैबिटेट में क्या डिफरेंस है। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में हमने कुछ अडेप्टेशंस के बारे में डिस्कस किया, वो क्यों हुई हैं। मैंने फिर आपको हैबिटेट्स के बारे में बताया, माउंटेन वाले हैबिटेट के बारे में बताया, डेजर्ट, ग्रासलैंड। मैंने आपको ये बताया कि वहाँ के प्लांट्स में क्या-क्या मॉडिफिकेशन होती है। अगर माउंटेन रीजन का कोई ट्री है तो उसकी रूट्स डीप होंगी, है ना, ये मैंने आपको लॉजिक के साथ बताया क्योंकि वहाँ हवा चलती है। डेजर्ट वाले प्लांट्स की डीप रूट्स होंगी क्योंकि वहाँ पे उसको मॉइस्चर नीचे से खींचना है। एक्वेटिक प्लांट्स की रूट्स डीप नहीं होंगी क्योंकि उनके रूट्स का फंक्शन पानी खींचना तो नहीं है, सिर्फ एक ही फंक्शन है, स्टेबल रखना प्लांट को। तो इस तरीके से हमने लॉजिकली क्या-क्या लॉजिक के साथ दिया हुआ है वो मैंने हमने डिस्कस किया। कुछ-कुछ हमने उसके साथ जुड़े हुए एडिशनल फैक्ट्स भी डिस्कस किए। अगर आप लोग मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो you can send me a mail on this email ID, you can follow me at Instagram. And अगर आप इन चैप्टर्स की पीपीटी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो you can have, you can join my Telegram channel. इससे पहले वाले चैप्टर्स को अगर आप देखना चाहते हैं वीडियोस को, तो उसका लिंक भी इसी टेलीग्राम चैनल पर दिया गया है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। आई विश कि आप इससे जुड़े हुए सारे सवाल भी कर पाएंगे। Thank you so much for watching this lecture and best of luck for your preparation. Bye bye.